Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ कि सात से नौ महीने के बच्चे को क्या खिलाना चाहिए। सात से नौ महीने के बच्चे को सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आप उसको खिला रही हैं वो आयरन से भरपूर हो, क्योंकि ऐसे बच्चों में खून की कमी बहुत जल्दी होती है, तो इसलिए आपको आयरन से भरपूर चीज़ें बच्चे को देनी चाहिए। उसके अलावा आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उन चीज़ों में प्रोटीन अच्छी मात्रा में हो, कैल्शियम अच्छी मात्रा में हो और विटामिन अच्छी मात्रा में हो। इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखकर बच्चे का खाना आपको तैयार करना है। सात से नौ महीने के बच्चे को आप प्योरी या सूप बनाकर दें या खिचड़ी दलिया बना कर दें तो बहुत ही फ़ायदा करता है बच्चों को, बच्चे आसानी से इसे डाइजेस्ट कर लेते हैं। इसलिए इस तरह की चीज़ों को आप बच्चे को ज़रूर दें। उसमें आप क्या-क्या दे सकती हैं? आप एनर्जी और वेट गेन के लिए बच्चे को आप आलू या गाजर या मटर या कद्दू या पालक, इन सब की प्यूरी बनाकर आप बच्चे को दे सकती हैं। इसको मिक्स करके भी आप प्यूरी बना सकती हैं और इसकी अलग-अलग प्यूरी बनाकर भी आप बच्चे को दे सकती हैं। उसके अलावा आप सेब है, केला है, पियर है या इस तरह के और भी कई फ्रूट्स हैं, इनकी भी प्यूरी आप बनाकर बच्चे को दे सकती हैं, या इन सब्जियों का आप सूप भी बनाकर बच्चे को दे सकती हैं। और इसके अलावा फल में आप सेब की या केले की या नाशपाती की या और भी कई फल होते हैं, इन सब की प्यूरी बनाकर बच्चे को दे सकती हैं। बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे को जूस ना दें तो अच्छा है, प्यूरी ही दें जिससे बच्चे को फाइबर भी पहुँचे। अब आप प्यूरी अगर फ्रूट्स की बना के दे रही हैं तो उसमें आप एक या आधा बादाम भी ऐड करके दे सकती हैं या एक या आधा काजू। अच्छा, कोई भी इस तरह का फ्रूट्स ले रही हैं तो उसको आप भिगा कर दें तो ज़्यादा अच्छा है, उससे बच्चे को नुकसान नहीं करेगा। उसके अलावा आप बच्चे को दाल या चावल की खिचड़ी दे सकती हैं, दाल का पानी दे सकती हैं, चावल का पानी दे सकती हैं। और दाल में आप तुअर दाल यानी कि अरहर दाल और आप मूंग की दाल, इन दोनों दाल का आप इस्तेमाल कर सकती हैं, बच्चे को आसानी से डाइजेस्ट हो जाती है। और अगर आपका कोई भी नमकीन खाना बना रही हैं तो आपको एक साल से छोटे बच्चे को नमक नहीं देना है, लेकिन बच्चे को खाने का टेस्ट बढ़ाने के लिए आप ज़ीरा पाउडर यूज़ कर सकती हैं बच्चे के खाने में, अजवाइन पाउडर का यूज़ कर सकती हैं या दालचीनी पाउडर का यूज़ कर सकती हैं। कहीं-कहीं आप ब्लैक पेपर पाउडर का यूज़ कर सकती हैं, जैसे कि अगर आप चिकन सूप बना रही हैं तो आप बच्चे को उसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर का पाउडर डाल के दे सकती हैं। तो इस सब चीज़ का आप इस्तेमाल कर सकती हैं। चिकन सूप बच्चे को ज़रूर दे सकती हैं अगर नॉन वेजिटेरियन है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन तो बच्चे को एग भी दे सकती हैं। शुरुआत में एग यॉक दें, फिर धीरे-धीरे जब आदत पड़े तो एग वाइट भी दे सकती हैं। तो इन सब चीज़ों को आप बच्चों की डाइट में इंक्लूड कर सकती हैं। आप बच्चे को दही भी दे सकती हैं। और जब बच्चे के दांत आ जाएं तो आप कोई फ्रूट जो है, जैसे एप्पल है आपने कट करके पकड़ा दिया या banana है, तो बच्चा धीरे-धीरे उसको खुद ही खाने की कोशिश करेगा। जब बच्चे के जैसे जैसे दांत आते जाएं वैसे वैसे आप दे सकती हैं। गाजर दे सकती हैं, खीरा दे सकती हैं जब बच्चे के दांत आ जाएं तो।
इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि कोई भी ऐसी चीज़ आप अगर आपने दी है तो आप बच्चे के सामने रहें, जिससे ऐसा ना हो कि बच्चे ने बहुत बड़ा बाइट कट कर लिया और बच्चे को अटक जाए। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। अब आपको समझ में आ गया होगा कि आप अपने बच्चे को क्या-क्या चीज़ें दे सकती हैं।